प्रायो जप मुल्तानी पच्मीना कुछ नहीं बचेगा आओ अब सब पचेगा और मास्टर कार्ड सेफेस्ट वे टू पे नमस्कार आप देख रहें डेड़ सो काउं डेड़ सो खबर मैं हूँ आपके साथ संजाय आदो खबरों की शुरुबात करेंगे लेकिन इसमक्त सीध है आपको लिए चलते जैपुर मुख्य मंत्रिय अशोग गयलोद फिलाल बोल रहे करता हूं को समाचीनियों को मैं बदे देना चाहता हूं कि इस मिशिर को आगे बढ़ा है और जिस मास्त्री गंस पवरी स्कूल का अलवास्ति कुछ्सों है उन्ही स्कूल में भी करीब चारे-चार ज्यान चात्रे बढ़ लेगे हैं इसमक्त मैं उमिद करता हूं कि दिश रूप में ये विद्याले का मेलीजमेंट काम करना है इसमक्त में चात्रों को पुसंदिने काम करना है और विद्या पुलार जार जो इसको प्रेशिती में रिद्याना है ये मैंने विद्या करते हुआ है वासरोगे थी वो उम्मेटिके चात्र उसर्टेवा भी आई थी आपके जाने का वो उसर्टेवा जार करना है क्योंकि साधी हो गई ये विद्या बच्चे भी हो गई उसर्ट बाद में आई है तो मैंने का है मैंने कितना सुनाया कि मैं भी क्या है कि जम तुमें जानों साधी हो गई अच्छा काम करते हैं पर दुना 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 के बाद से सुनते हैं कि नहीं आप मेरी साधी में आये थे तब मालू परता है कि मैं भी आप काफी जादा तो मैंने कि जैपूर के अंदरा आपने अच्छा काम करते हैं और मैंने का क्यों नहीं आप डीपेस इस्पूर की तरह स्रेंचें दे लगए अपरे प्रदीश के अंदा इतना अच्छा आप काम करने हो तो मैंस्री के नाम से ही अब मैंस्री काने जादी ते सिमित्वी रही है मैंस्री ब्रांड बन चुका इस प्रुपना आपो काम करने अच्छा है जब कोई स्रुक्षर मिलती है तब रगब बैंड लगता है तो आप मैंने कहा है तो है अभी ता आप निलबात को में कॉमेंट के रूप में लिया है हो सकता है कि वो दिन भी आएगा जब मैं स्री के नाम से आप प्रेंचे ही देर लग जाओंगे कहने में ऊबम सारी बातें पर जोती खनलवाल ने आपको मेंना क्या मालता कर दिया आपको मैंने रिज बताई मेरे दिल में क्या है मैं क्या सुचता हूं और क्या सुचने चाहिए रखती को देश का भवशे हुमेचा युवापईडी पहता है। आज चात्र है, युवा है। उनके उपर कल का भवश्य है। इसे जिद्नि अच्छी सिख्षा पराली है हमारे होगी, जिद्नि अच्छी सिख्षाए होगी। मिस्ट जाले में जित्पर का एक्टिविटी होगी, जोई स्पोर्स की हो, प्रेट्सर की हो, भी मैतर रखती है, इसकी लिए डावलोपर के लिए भी मिस्ट जाले का जो सूच अभी बहाई दीर बिता रहे थे, मैं तो अच्छी सूच है, और ये वक्त मैं सभी को सरकाइन जिम्स, अफ्सर मेले जिंदिगी के अंदर, तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है, आपकी तो अच्छी है, शर्गार का पुरा स्यूगा आपकी ठात रहें, जहां आपने श्रीपत रहें, कोई कहने देख एकते हैं, तो इस भी जाले के दर, जो चात्रों को, अगर सही मार को सुननी मिलता है, तो नसर पते की दर, बहुत अबिस को रहें, जो चिंदा को बनावाँ, इस शिग्रेट, जैपुरी के रेस्ट्रेंट में हुकाबार, जो पिड़ी जाती हैं, सरकार ने बहुत कड़े कदम उठाए, हुकाबार को बंद किया है, इस शिग्रेट कोई, रोक लगाई गई है गुटके पर पहले हमने रोक लगाई जी पिछली बार मैं अभी फूच रहा था कि मुझे जब पहरी बार आई था आपके यहाँ तो मेरा वो पहला मुख्यमंदी बनने के काल था और आर मुझे आपके सुभागे द्यात्रों के द्याओं से आशिवार से मुझे तीसरी बार मुख्यमंदी बनने का सुभागे बनने तो दूसरी बार जो मैं था तो मुझे रहा देख हमने उखका बार पर भी रोक लगाई थी आज भी ड्रुग का प्रेशन बहुत ज्यादा है चाहत्रों में कि स्विजले में कॉलेजिर के अंदर इसकूल के अंदर भी कही जाएगा 11 प्रेश की इस्ट्रेट के अंदर पेशन हो जाता है तो मुझे खूशी है कि महीस्वरी कर्श स्पूल और इनकी जो लिप्ती स्पूले हैं वहाँ पर इसके बार में दियान रखा जाता है सीबियसी के कोर्ट सो जाहे रास्तान, जिक्साब बोर कोर्ट सो, अब मैंने सुना है, आप लोग आई भी के दर बढ़ रहे हैं, इंटरनेसर गोर्ड के माध्यम से पैक्साय करवाएंगे, उनका अपना एकिस्ता में अपना एक सोच है, और उसको पुरा करना वारा करता रहे हैं, सुजगा की तरफ से पूरे प्रेटे के जा रहे हैं, कि दरतान, जो पहले रेगिस्तार के इलागे हुआ करते थे, पिछड़ा वारा रास्तान था, अकास होके पढ़ते जलते थे यापर, लिकास होनी पारा था, शारेश साधन, अकास होका मुगावला करने लगते थे हैं, हार वुष्टती नहीं है, और जाज़तान बहुत थे इसकति आगे बढ़ रहा है, जाज़तान में, अब तो हम लोगोंने प्राइविट सेक्टर को अलोग किया, जब से कॉलेज बनाने के लिए, मेडिकल कॉलेज हो चाहो, इंजिरिंग कॉलेज हो, नर्सिंग के अंतर IIT आ गई, IIM उद्रपुर में आ गया, TIPAL IIT, कोटा में आ रही है, इस चारों और से सिक्षिन सर्चाओं का जाल बिठ गया है, कोटा हब बन चुका है, कोटा में, जैपूर में, शीकर में, के जिक ऐसी जापर, बड़े दुपे कोचिंग राशे चल रही है, मैं च स्कूल के मेनेजमेंट के तमाम जो हमारे साथी बेठे वे हैं, उनको चाहिए कि आगे आके वो कोचिंग राश के काम भी कुछ हाथ में लें, क्योंकि अभी आप बता रहे थे कि हम करीब हजार बच्चों को, बच्चियों को, फ्री, बिना फीच लिए वे, उनको अम लोग स्विधा देरे स्कूल के अंदर, एक तरह भार सरकार्ण जब डॉक्टर मनमाउंची जी थे प्राइमिस्टर, शोर्या गांधी जी थे चेर बच्चन लुपय की, तब जो कानून बने दिल्ली के अंदर, लोक्षवा के अंदर, संचत में बहुत बी मिशाल थे, चाह वो कानून हो, एते जी था पुरे विश्व के लिए, क्या फूर्ट सिकूर्टी का कानून हो, क्या रोजगार का कानून नरेगा के माध्यम थे, तब साथ में आर्टी ए, चिक्षा का अधिकार की कानून मिलाना, एक अधेज फैसला था, वो फैसला भी हुआ, आर्टी का, आर पुरे देश के अंदर, शिक्षा का दिगार सबको मिलावा है, उसके माध्यम थे कुछ चात्र, शुदा प्राप्ट करते हैं, इसको लोगे अंदर, पर बाहिते लिए बतारे थे, उसके अलावा भी है, जार बच्चों को आप दे रहे हो, शिक्षा, फ्री एजुकेशन, म इसके लिए मैं आपको बदे देना चाहता हूं, धन्यवा देना चाहता हूं, क्योंकि समाने में कही लोग आरतिक रूप से कमजर भी होते हैं, कही बार उसके अभाव के अंदर, कोई परिवार अपने बच्चे को बढ़ानी पाता है, और मैंने हमेशा जोड़ दिया है, औ पानी बचाओ, बिजली बचाओ, सबको पढ़ाओ, फिर मेरे उसको बढ़ाया दूसरे टर्म में, पानी बचाओ, बिजली बचाओ, सबको पढ़ाओ, द्रक्स लगर बेटी बचाओ, बेटी बचाओ का मेहत्वा समझ सकते हैं, कितना बड़ा है, कई कड़े कानून बने वे हैं, तब भी के वाद भूनते हैं हो जाती है, सरकार की इच्चा सकती है कि खारिस्तान में बेटी बचाओने काम बड़ी दूप नहूँ, लड़िकों की महिलाओं को पुरी स्विक्स समार के अंदर दूबागे से देश में प्रदेश में के बाहर बलाजकार भी और उद्पिणन भी दैर प्रता के रूप में शिकायते भी उचके लिए सरकार पुरी तरह ध्यान रखती है कि कैसे हम उच्पी रूख सकें, पुरी तरह रूखना संबह भी नहीं होता है, बस स लड़कियों की शिक्षा को भी बराबर का अधिकार मिले, और मैं दाजों के साथ कह सकता हूं आपको, पहली बादर में मुख्यमदी था, बुरी आंगड़े पुरी लियाद नहीं अभी तो, बहुत कम शिक्षा थी लड़कियों की राज़तान के अदर, आज वो इस्ते द इसलिए मैंने कहा, और केई कदम ऐसे उत्रा चुकी सरकार है, आपको जादों का मैंने भी कहा, आपको शिक्षा का दिकार, आर्ट की कानुन बन गया है, पार्लेमेंट गया है, राजीव गान्दी ने प्राहिमिश्य थे नौजवान, तब उनने पहली बार आर्शन दिया म सविदान के अंदर, बड़ा कदम था, क्रांदी करी कदम था, कि मैलाओं की भागेदारी हो, सत्ता के अंदर, उसके पहले कानुनी था, आज से मिला मैलाओं को इसलिए जोती खर्णेरवाल को मेर बनने का अपसे मिल पा, अगर वो कानुनी होता, तो साय वो नहीं मिलता, क् मैलाओं को गाओं में वाडपंट, शर्पंट, प्रदान, पती, प्रदान, प्रमुक, नेर, सभापती, ये राजीव गांदी की सूर्सी मैलाओं को आज से मिले, जिस्टे की मैला भी भागेदारी निवाय देश के सासन के अंदर, उसके फ्रेदला हो तो पाकितार का एक ए जिस्टे के लिए, जिस्टे के लिए, जिस्टे के लिए आदी हमारी मैलाओं के होती है, उनको अधिकार देना सप्ता के अंदर, बड़ा एहम फ्रेदला था, कोई का लाग मिला, मैं गुंगर ये बात तो करूं अभी भी, जिसके लिए भी जोदी घंडला ने कहा, तो जिसक्षा के साथ में गुंगर ठरता है, हमके शिक्षा में टोड़ देंगे, हर परिवार में लडगा लड़की पड़ाई करें, पड़ाई के बगए जीवन मंदेरा है, लाजीव गाने के सपनों के दुरूपार, कम्पूइटर, इंटरनेट, मोबाल फॉन, दुनिया मु सथी आपको जमाना ही आचुका है, जो पड़ लिग जाते महिला है बच्चे है, वो गुंगर निकालती है, इस रूप में जो गाहों की सरपर्ण मनती थी पहले, तो गुंगर मनती थी सरपर्ण मनने के बाद में भी, और हम लोग मीटिंग में जाते तो हूंगे पड़ी आ जो जो भी आप दो आप सरपिन का आप जो हूंगे, आप प्रण पटी नीचे बाद यह है, कि जो मैं सरपर्ण पती हूं। मैंने आप नही पोष्ट बना दिए आप ने सरपर्ण पती बदान पती प्रणी प्रम्पती अ आ जिन दिरे दिरे में देगा, वह महिला निगाल दी थी सर्पन के रूप में, दिरे दिरे कहने लगे अपने पती को, आप जाओ घर पे में मेटिंग समाल लोगे अपना आप, और गुंगट हड गया, एक तो वो करांदेगारी फेहते थे जिसके कान गुंगट हड रहे हैं, एक शि आज में सुबह कहा, तो जोदी घंडेवाग में कह रहा हूँ, कि ये राजीव गांदी के सपना दाग आप पर बैठी हुई है, और स्वाद घंडेवाग नीचे बैठावाई है, ये उनका सपना है, वो पूरा हुआ हूँ, बना आप पर बैठते हैं, ये नीचे बैठी है अब तो आप कहीं बुलाओ क्या मत्रवाई जोदी घंडेवाग नीचे बैठी हुई है, पति ये नीचे बैठी हुई है, पर गुंगड का अभियान चलाना चाहिए, मैं आवाल करना चाहूँगा फिर मन से ली, एक भी परिवार में गुंगड नहीं है, गुंगड नहीं ह में कब तक आप महिलाओ कैद करोंगे इस समझ के परे हैं, उत परिवार का विकार सुख जाता है, वो महिलाओ में प्रसिबा होती है, हर रेक्टी में जो फुरुस्वाय महिला हो, लड़का हो और नर्की हो, टेलिट होता है कोई नकोई है, उतको आप शिवाप कर देते हैं गुंगट वाला काम हम अटाने के काम करें, और जो तिखेड़ना जेते नेता है, उनको आगे आना चाहिए इस काम के लिए, महिलाओ खुद आगे आए, और पुर्सों को विदमें कहना जाओंगा, जो समझेश के काम करें परिवारों में, इस काम को आप गंप्री महिलें, महिलें काम नहीं है, सुन्य गांदिया मने देता है, वो तो पिछले पनाफी सार लगी हुई है, कि पाल्लेमेट के अंदर भी और विदमें के भी बाइलाओं को 30 प्रेट आइच्छे मिलना चाहिए, 30 प्रेशे मिलें, तो आप सूर सकते हैं कि महुल बना है देश के अंदर अब तो तुमाम पॉर्डिस पॉंटिकें लग गई है, हम त्यार हैं, और फिर भी वो काम नहीं तक बनने पाला है, कम नहीं कमी बनके रहेगा, तो मैं इस मुबारक मों के बार दुमी बातें के दवा, मैं आपको शुक्रिया दा करूँगा कि आपने मुझे यह आने का मू अब तरी बार इस स्कूल के लिए, मुझे खुशी है कि आपकी सोच जो है, बहुत प्रगदी सी सोच है, कैसे हम लोग आगे बढ़ा इस चत्र में, और जब मैं आप उके चुगा हूँगा, आप निश्चे करें, शर्गाई की तरफ से आपको कोई तकलिब नी आए, जिस आप जेंगे, उनको पूरा करेंगे, यह बात करता हूँ, धन्यवाद, यह धन्यवाद, श्रीमान, शिक्षा से खुश्पित बच्चों की फिल्वाद, माहिश्वरी गर्ल्स पब्लिक स्कूल का यह वारशिक उत्सो है, जिसमें मुख्यमंतरी पहुंची है, और आप तस्वीरे देख सकते हैं, मुख्यमंतरी ने मन्ज से संबोधित वे महिला करते वे महिला सशक्तिकरण, और खुंगट प्रथा को लेकर साफ तर पर कहा कि महि महिलाओं को आगे लाने की पूरी कोशिश उनके सरकार कर रही है, और खुंगट प्रथा में कब तक आप पांद कर रखोगे महिलाओं को सब के भीतर टैलेंट होता है, उसको आगे लाने के लिए इस प्रथा को खत्म करना होगा, बहराल यह तस्वीरे आप देख सकते हैं, है झाले झाले हैं